Hello friends, welcome to L.S. Academy for Technical Education. In today's video, we'll discuss the difference between the crisp set and fuzzy sets. Fuzzy set और crisp set में क्या difference है? आज हम इसके बारे में जानेंगे. सबसे पहले जानें कि रिप्प set क्या होता है? So, crisp set is a set which defines either value is 0 or 1. Crisp set में clear cut precise concept होता है कि या तो value 0 होगी या 1 होगी. इसका मतलब बीच की कोई intermittent video को consideration में नहीं लेता क्रिप सेट either is on the off side or it is on the on side it is either on the yes side or on the no side true side और false side one और zero इसका मतलब यह है कि इसमें clear cut concept है कि या तो कोई भी जो चीज होगी वो one set से बलॉंग करेगा या निकि वाले से बलॉंग करेगी या फिर वो zero से बलॉंग करेगी जबकि अगर हम real life में देखें तो हमारी values zero या one ऐसा नहीं होता कि completely zero से बलॉंग करें या one से बलॉंग करें it is always between zero and one कोई भी चीज completely false या completely true हो ऐसा जरूरी नहीं है it may be between the true and false practical life में ऐसा होता है तो fuzzy set हमारा ऐसी ही values को रिप्रिजेंट करता है तो जो रिक्रिस सेट है इसको हम कहते हैं classical set भी कहते हैं जबकि जो fuzzy set है इसमें हमने जैसे क्या होता है कि खाली ऐसा नहीं होता है ऐसानी के value सुर्फ 0 होगी या 1 होगी it also includes the value between 0 and 1 the value may be 0.2 0.4 0.6 0.8 0.9 और maybe 1 so इसमें 0 1 के साथ साथ उनकी बीच में जो भी values होती हैं उनको भी consideration में दिया जाता है ठीक है second point लिखा हुए it is specify the degree to which something is true इसमें degree का मतलब यह है कि अगर मैं किसी चीज़ को लिखता हूँ कि 0.2 इसका मतलब वो थोड़ा सा true हो सकती है अगर मैं लिखता हूँ 0.4 इसका मतलब और ज्यादा true हो सकती है अगर मैं लिखता हूँ 0.8 इसका मतलब काफी close है true के अगर मैं लिखता हूँ 0.95 इसका मतलब के true होने के बहुत बहुत approximate है तो the degree जो आपकी value है जो strength है degree की वो ये बताती है कि आपका जो भी statement है वो true के कितने ही near rest है अगर मैं लिखता हूं सरफ 0.01 इसका मतलब वो false होने के बहुत ज़्यादा pass है अगर मैं लिखता हूं 0.99 इसका होने के बहुत ज़्यादा close है तो प्रेटिकल लाइफ values को शो करता है और जो मैंने आपको values बताइए वो आपकी degree के लाती है डिगरी बताता है कि वो कितनी close है true के या कितनी close है वो false के ठीक है थर्ड पॉइंट इट शो फुल members फुल membership का मतलब वही है या तो completely false या completely true या तो completely yes या completely no यानकि बीच में कोई नहीं दिखाता या तो set से belong करेगा या belong नहीं करेगा जबकि ऐसा नहीं होता है जो फॉज़ी set है इस शोड दा partial membership पार्शल membership का मतलब इस शोड यस से करेगा वन से लेकर जीरो के बीच में हैं तो उसको शोग करेगा अगर कोई चीज़ से completely belong नहीं करती है थोड़ा से belong करती है तो थोड़ा से belong को दिखाएगा थोड़ा काफी जादा belong करती है उसको भी शोग करेगा या इसमें सारे possible cases को consideration क्या आता है ऐसा नहीं होता है कोई भी चीज या थो belong करेगी या नहीं ब्लॉंक करेगी जिस लेबल तक belong करती है वो उसको डिगरी की फॉर्म में यह शोग करता है यानि कि यह partial membership भी होगी तो उसको भी शो करेगा नेक्स पॉइंट क्रिप सेट का एक्जाम्पल जैसे हमने लिके दिखाया है अगर हम कहते हैं सीज 18-year-old clear-cut है उसकी एज क्या है 18-year-old है इसमें क्या है सीज एबाउट 18-year-old आपने लिख दिया एबाउट 18-year-old इड में भी कि वह 17.9 year old हो 17.11 year old हो 17 years 11 month हो और इड में भी 18.1 हो 18 years one month हो सकता है 18.2 भी हो सकता है अगर आप कह रहें कि 18-year-old है उसकी एज about 18-year-old इसका मतलब है कि इड में भी 17.11 17.10 और इड में 11.18.1 और 18.2 और 18.3 यह नहीं कि 18 के अप्रोक्समेट में भी सम लेस और इड में सम मोर तो इसमें सारी पॉस्विलिट को पॉस्विलिटी इसको कंसीडर किया जाता है है सेकर्ड एक्जांपल वाहिए कि अगर आप किसी के हाइड बता रहो कि 1.6 एम टॉल इसमें फिक्स है हाइड 1.6 है ठीक है इसमें क्या इट इस एबाउट हाइड इस एवाउट वन पॉइंट सिक्स मेटर तॉल इनकी 1.6 मीटर से थोड़ा ऑन पॉइंट इसमहीं इसमें मेट सब्सक्राइब वन पॉइंंट से इसमें हो सकते हैं अगरोगा आएаний नहीं होगा क्रिस्प सेड में अगर 18-year-old है तो ब्लॉंग करेगा अधर ब्लॉंग नहीं करेगा अगर हाइट 1.6 मीटर है तो ब्लॉंग टॉल कहलाएगा वह नहीं तो टॉल नहीं कहलाएगा अगर उसकी 1.59 मीटर भी है हाइट then it is also called short जबकि इसमें अगर थोड़ा सा कम है तो वह नियर अबॉर्ट टॉल होगा जबकि इसमें 1.59 मीटर को भी टॉल नहीं कहा जाएगा 1.59 मीटर को भी नहीं कहा जाएगा और जैसी 1.6 मीटर हो जाएगा तुरंद से टॉल कह जाएगे तो एक्चुली पॉइंट रिलेट टुदर रियल लाइफ एक्जमपल वाइल फजी सेट जो हमने यूज के उसका परपजी है कि वह रियल लाइफ में जो हमारी वैल्यूज होती है इसको मैं कहते है अप्रोक्सिमेटली इतना होगा इतना होगा उसको ब्लॉंग करता है जै तो यह आपका टॉल में आएगा उसक्स्विट से कम कम हैं तो यह आपका सारो शोड में आएगा देखिए शोड अगर फाइप पॉइंट नहीं नाइन बी इए दो यह शॉर्ट में दिखा रहा और जैसी सिक्स होगी तुरंद यह किसम दिखा देका तो आल में दिखा देक जबकि 5 feet 9 inch अगर है तो यह आपका नॉर्मिल शॉट की कटेगरी में नहीं आता है तो यह real point of view से शोनीं कर रहा है जबकि अगर हम देखें fuzzy side में तो इसने कहा कि 5 foot 9 inch है तो यह दिखा रहा है कि tall की कितने अप्रोक्सिमेट है देखिए यहां से यहां तक tall की कितने पास अगर 5.5 foot 9 inch है तो वो 0.6 degree दिखा रहा है approximately tall के और अगर 6.1 inch है तो यह दिखा रहा है कि tall की कितने ज्यादा close है that is approximately equal to 0.8 ठीक है तो वो tall की degree को दिखा रहा है कि tall को consideration में लेते हुए कितना tall है वो 5.9 का मतलब थोड़ा कम tall है 6.1 का मतलब काफी tall है और अगर 6.5 या 6.6 होगा तो हम कहेंगे कि degree क्या हो जाए कि 0.95 और अगर माले 7 foot से भी उपर जा रही है उसकी height तो हम क्या कहेंगे उसको 5.99 क्या सकते हैं आप tallness को यानिकि tallness का जो ratio है वो उसकी point वाली values पर depend करता है degree पर belong करता है जो दिखाता है कि tallness क्या है 549 इंच पर आपका tall तो है लेकिन कितना tall है वो इसने strength बता दी 6.1 पर यानिकि इससे ज्यादा tall है 6.5 कर दूंगा तो मैं इसकी degree और बढ़ा दूंगा 7 foot होगा तो इसकी और बढ़ा जैसे जैसे आपकी height बढ़ती जाएगी वैसे वैसे degree उसकी बढ़ती जाएगी जो दिखाएगा कि और ज्यादा tall है और ज्यादा tall है तो आई होप आपको क्रिप सेट आफ अफजी सेड्मिन डिफरेंस क्लियर हो गया होगा कि दोनों का अपनी परामिटर्स का हैं और किस तरीके से एक दूसरे से डिफरेंशेट करते हैं if you have any doubt you can ask in the comment section thank you so much